નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો. આજે આપણે ધોરણ છ વિષય હિન્દી પાઠ ત્રણ સ્વાધ્યાયની સંપૂર્ણ સમજૂતી જોઈશું. અગાઉના વિડીયોમાં આપણે આ પાઠની સમજૂતી જોઈ હતી. હવે સ્વાધ્યાય જોઈશું. सबसे पहले है अभ्यास। अभ्यास में प्रश्न एक है, जो सामयिकों अखबारों में से चुटकुले पढ़िए और कक्षा में सुनाइए। आपने जो चुटकुले सुने या पढ़े हो उन्हें लिखिए। कि आपको सामयिक या अखबार में, वर्तमान पत्र में जो चुटकुले मिले उसे पढ़ना है और आप अपनी कक्षा में सुना, सुनाना है। और आपने जो भी चुटकुले सुने हो या पढ़े हो उन्हें लिखना है। प्रश्न दो है, निम्नलिखित परिच्छेद में से मुहावरे ढूंढिए और उनके अर्थ देखकर वाक्य प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पैराग्राफ दिया गया है, उसमें से मुहावरे ढूंढना है और मुहावरे का वाक्य में प्रयोग करना है। तो हम इसमें पहला वाक्य मुहावरा है आँखों का तारा। यहाँ है बराबर, पहली लीटी में है जो आँखों का तारा यानी बहुत प्यारा। तो उसका वाक्य बनाएंगे, गौरव अपनी माँ की आंखों का तारा है। आगे दूसरा रूढ़ी प्रयोग है कमर कसना। तो उसका अर्थ है अच्छी तरह तैयार होना और उसका वाक्य प्रयोग करेंगे, मैंने भी प्रतियोगिता में जीतने के लिए कमर कस ली है। तीसरा मुहावरा है ईद का चांद होना। ईद का चांद होना यानी बहुत दिन बाद मिलना। तो वाक्य बनाएंगे, आजकल तुम ईद के चांद हो गए हो, दिखाई नहीं देते। चौथा मुहावरा है आस्तीन का सांप यानी कपटी मित्र, या दूसरा अर्थ लिख सकते हो मित्र बनकर शत्रु जैसा व्यवहार करना। तो वाक्य हम बनाएंगे, मैंने मनोज पर पूरा विश्वास किया लेकिन वह आस्तीन का सांप निकला। पांचवा मुहावरा है नजर चुराना यानी किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना। तो वाक्य बनाएंगे, अपराधी पुलिस की नजर चुराकर भाग गया। यहाँ छठा मुहावरा है आग बबूला होना यानी बहुत क्रोधित होना। तो वाक्य बनाएंगे, नौकर से गुलदस्ता टूट जाने पर मालकिन आग बबूला हो गई। आगे प्रश्न तीन है, रेखांकित शब्द के लिंग बदलकर वाक्य फिर से लिखिए। जो रेखांकित शब्द है वो आप देखो और उसके लिंग बदलना है और लिंग बदलकर फिर से वाक्य लिखना है। तो यहाँ पहला वाक्य है उसमें दादाजी है तो दादाजी का होगा दादी जी, बराबर। तो हम वाक्य फिर से लिखेंगे, मेरी दादी जी यात्रा पर गई है। फिर दूसरा आगे वाक्य है आदमी, आदमी के नीचे अंडरलाइन है तो आदमी का होगा औरत। तो वाक्य लिखेंगे, एक औरत ने मुझसे कहा।
आगे तीसरा है लेखक, तो लेखक का हम लिखेंगे लेखिका, वाक्य बनाएंगे लेखिका कहानी लिख रही है। आगे चौथा वाक्य है मालिक, सॉरी मालकिन, तो मालकिन का लिंग बदल के हम लिखेंगे मालिक। तो अब वाक्य प्रयोग करेंगे, मेरे मालिक का स्वभाव बहुत अच्छा है। आगे पांचवा है बारिश को देखकर मोर नाचने लगे, तो मोर, मोर का हम बनाएंगे मोरनी और यहाँ हम लिखेंगे बारिश को देखकर मोरनी नाचने लगी। छठा है शेरनी, शेर, तो शेर का हम लिखेंगे शेरनी, तो जंगल में शेर, जंगल में शेरनी दहाड़ रही है। आगे सातवां है सेठ, सेठ के नीचे अंडरलाइन है तो सेठ की जगह हम लिखेंगे सेठानी, तो वाक्य बनाएंगे सेठानी दुकान में बैठी है। आठवां है अध्यापक, अध्यापक के जगह हम लिखेंगे अध्यापिका, वाक्य बनाएंगे अध्यापिका पढ़ रही है। नौवां है पंडित, तो पंडित का पंडिताइन, तो वाक्य बनाएंगे पंडिताइन रामायण सुनाने लगी। आगे दसवां है लड़का, लड़का के जगह लड़की, तो लड़की दुकान के पास खड़ी है। तो इस तरह हम लिंग बदलकर वाक्य फिर बना सकते हैं। आगे चौथा है उदाहरण के अनुसार शब्द का चार चार वाक्य में प्रयोग कीजिए। यहाँ जैसे घर, तो घर शब्द है उसका चार वाक्य बनाए हैं। घर, तो मेरा घर सूरत में है। मुझे अपना घर बहुत पसंद है। मेरे घर में तीन कमरे हैं। मैं अपना घर साफ रखता हूँ। तो इस तरह एक शब्द का हमें चार वाक्य बनाने हैं। तो यहाँ पहला शब्द है बाग, तो हम वाक्य बनाएंगे बाग में फूल होते हैं। दूसरा बनाएंगे बाग में लड़के खेलते हैं। तीसरा, मैं रोज बाग में जाता हूँ। चौथा, ये बाग बहुत सुंदर है। उसी तरह आगे आगे दूसरा है शब्द नदी, तो नदी का हम चार वाक्य बनाएंगे। पहला, हम नदी में नहाते हैं। दूसरा, लोग नदी में तैरते हैं। तीसरा, नदी में नावें चलती हैं। चौथा, गंगा पवित्र नदी है। अब आगे तीसरा शब्द है दोस्त, दोस्त का चार वाक्य बनाएंगे। गौरव मेरा दोस्त है। मेरा दोस्त पढ़ने में होशियार है। मैं अपने दोस्त के साथ खेलता हूँ। जीवन में दोस्त होना जरूरी है। आगे चौथा है पसंद, तो पहला, मुझे गुलाब का फूल पसंद है। दीदी की पसंद चमेली का फूल है। आगे, माँ केवड़ा पसंद करती है। चौथा वाक्य, सबकी अपनी अपनी पसंद होती है।
आगे है पांचवें शब्द है कहानी। तो कहानी का हम वाक्य प्रयोग करेंगे। पहला, मैं प्रेमचंद जी की कहानी पढ़ रहा था। मुझे कहानी पढ़ने का शौक है। गुरुजी ने हमें एक दिलचस्प कहानी सुनाई। बच्चे कहानी सुनने में मग्न थे। इस तरह हमें हर एक शब्द के चार चार वाक्य बनाने हैं। आगे प्रश्न पाँच है, कहावत के अर्थ दिए गए हैं, कक्षा में उदाहरण देकर चर्चा कीजिए। यहाँ कहावत दी है तो कहावतों का हमें अर्थ देकर कक्षा में उदाहरण देकर उसकी चर्चा करनी है। तो पहला है अक्ल बड़ी या भैंस, तो उसका अर्थ है शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अक्ल बड़ी होती है। तो कक्षा में उदाहरण देना है और उदाहरण देकर चर्चा करनी है। आगे दूसरा है आसमान से गिरा खजूर में अटका, यानी एक के बाद एक विपत्ति में फंस फंसना। तो इसका भी आप उदाहरण देकर कक्षा में चर्चा करनी है। तीसरा है आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, याना यानी अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना। चौथा है जो गरजते वो बरसते नहीं, तो उसका अर्थ है जो डींग मारते हैं वे काम नहीं करते। पांचवा है जैसी करनी वैसी भरनी, यानी जो जैसा करते हैं उसे उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है। तो विद्यार्थी मित्रों, यह हमारा इस पाठ का स्वाध्याय समाप्त होता है। धन्यवाद।